खेंड नमसकार है आप लोगों का टॉप टेंड क्लանेज में हुआदीक स्वागत है टो गैश कैसे हैं अमध्द करते होंगे कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्त होंगे क्लास के सेसं को आनंद लेते होंगे जो आइन करके purchase करने वाले हैं आज dealt लेक्चर में चर्चा करने वाले हैं किस टॉपिक की जब वश्तु अखरता केंद्रा न कि फोकस पर हो तब प्रतिभीम कहां बनेगा और जब वश्तु मुख्य मुख्यों पर हो तब प्रतिवीम कहां पह बनेगा इन दोनों इस हित्यों कि लोग δेखेंगे क्या प्रतवीम कैसा बनता है क्या बड़ा बनेगा क्या छोटा बनेगा सारे क्यूष्टनों का जवाब आपको यहां पर मिल जाएगा आज की लेक्टर में आप लोग जान जाएंगे कि किसी ओतल दरपड़ के सामने जब वस्तु को हम लोग C और F के बीच में रखते हैं तब प्र करने से पहले चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा और दोस्तों के साथ सेर को क्लास को सेर कर दीजेगा आयो तो देखते हैं जब वस्तु कहां पर हो वक्रता केंद्र वो मुख्य फोकस के बीच रखी हो तो वस्तु का प्रदभीम कहां बनेगा तो यह सबसे पहले आप लोग क्या बनाएंगे एक आउतल दरपड बनाएंगे जो बाहर की तरफ क्या होता है कलाई होता है जो बाहर की तरफ पॉलिस होता है जो बाहर की तरफ प्रिंट होता है वो दरपड कौन सा दरपड कहलाता है आउतल दरपड कहलाता है तो यह हो गए बनाएंगे मुक्य अच्छ बनाएंगे बना लिएHi हो गई इस qy रोइख अब इस लाइन को आतों कर फोकर फोकस इस्तित होता है और यहस्ट को कहां रखना है कि यह वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच रखी हो, तो इस बार वस्त को हम लोग कहां पर रख देंगे, यहां पर रख देंगे, वस्त वही A और क्या है, B है, इस बार C और F के बीच में है, वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में है, तो सबसे पहला नियम लगाए कहां से होकर जाती है मुख्य फोकस से होकर जाती है यह दकिए पहला नियम आपने लगा मुक्य से निकलने वाली प्रिकास केरे मुख्यक के समानतर पड़ी है और पढ़ने के पोफचा तो मुख्य फोकस से होकर जाती पहला नियम लगा दिए दूसरा नियमma आपने क्या पढ़ा था दूसरा नियम आपने क्या पढ़ा था कि दूसरा नियम आपने क्या पढ़ा था गाईज दूसरा नियम आप लोगों ने पढ़ा है कि मुख्य फोकस से होकर जाने वाली कहां सोकर जाने वाली मुख्य फोकस से होकर जाने वाली प्रिकास केले जब दर दर्पड से टक्राने के पश्चात्ष ឦ्रपड से टक्राने के पाश्चातत्ष क्या हो जाती है मुख्यच के समा तर Rs. जाती हैं मुख्यच के क्या ओजाती समानतर हो जाती ती देखें यह यह अंदनधंस के काटष समंझ ने दो कहा सो कगई अंदने लगा कि मुख्य फ्लकर में लगा कि मुख्यच के स्osse मांतर हो तो यह देखिए एक दूसरे को यहां पर काट रही है एक दूसरे को जहां पर काटी वहीं वस्त क्या बन जाएगा प्रतिविम बन जाएगा तो यह देखिए जो प्रतिविम बना तो इस प्रतिविम को मिलाते है जहां एक दूसरे को काटे हैं तो जो दूसरे को काटे हैं यह पॉइंट क्या है यह पॉइंट क्या हो जाएगा यह पॉइंट हो जाएगा तो गाइज देखिएगा वस्त वक्रता केंदर के पीछे बना है कहा बना है वक्रता केंदर के पीछे बना है और इधर आपने याद किया था इससे पहले वाले स्थिती में इधर दूरी क्या होती है अनन्त होती है इधर की दूरी का होती है अनन्त होती है तो भाई हम यह बता सकते हैं कि जो प्रतिविंभ है वो अनन्त ववक्रता केंद्र के बीच बनेगा कहा बनेगा अनन्त ववक्रता केंद्र के बीच में बनेगा बड़ा बनेगा अनन्त ववक्रता केंद्र के बीच में बनेगा यह बाते क्लियर हुई गैज अगला क्या बना है उल्टा बना है क्या बना है उल्टा बना है और दर तो वह आश्त उसे बढ़ाव बनेगा दो यह बात्ते क्लियर हूँ दूसरा पॉइंट अब क्या लिखेंगे ढूसरा पवाइंट क्या लिखेंगे जो प्रतिवीमभ व्हों कहां बना एंदि देखें प्रतिवी म्ला प्रतिवीमभ वक्र्ता केंद्राव के प्रत्विंब वख्रता केंद्र वख्रता केंद्र सी और अनंत के बीच बने गा मैं अनंत के बीच बनेगा यह बाते क्लियर हुई आपकी गाइच चलिए अगला चाहिएं तीसरा क्या करना है तीसरा क्या है प्रत्विम्ब जो है उल्टा बनेगा क्या बनेगा प्रत्विम्ब उल्टा बनेगा और चौथा पॉइंट क्या है चौथा पॉइंट है प्रत्विम्ब क्या बनेगा वास्त्विक बनेगा क्या बनेगा वास्त्विक तो प्रत्विम्ब वास्त्विक इक ओतल्डरपर बनाते हैं यह आपका और भाफ की तरफ कर देशना वह कोन सा दरपर होता है और अब उसके बाद हम लोग क्या बनाएंगे मोळाएंगे ज rein को राओ पशलिखन च्यांगता मरतां यहीं कहीं क्या होता मुखुछ फोकॉस होता और उसके ख्या होता है वक्रताए किंध्य होता यी बाते मुख्र्थ हो गतौस हो गया वक्रता किंद्र होता है यह आपका मिख्रत कर दो कहा ना मुख्रेख्थ और च === जब दरपर से टकराने की पहस्चाथ कहा सो करजाती हैं यह आपने पहला नियम लगा दिये और यह क्या है कि मुख्यच के समांतर चलने वाली प्रिकास के दरपर से टक्राने की पस्चात मुख्य फोकस से हो कर जाती है थोड़ा सा यह लाइन आपका जरूर तेड़ा हुआ है आप इसे जरूर आगे बढ़ाएंगे तो आपका कुछ इस प्रकार आएगा देखिए ठीक चले तो आप लोगी स्केल्स बनाएंगे तो आपको तीड़ा नहीं दिखेगा ठीक गया ती मुख्य फोकस हो गया फिर आप दूसरा नियम क्या लगाएंगे दूसरा नियम क्या लगाएंगे आपने पढ़ा था वक्रता के अंदर से होकर जाने वाली तो भाई साब यह होई प्रिकास किड़े वक्रता के अंसों कर गई तो वक्रता के अंदर से होकर जाने वाली प्रिकास किड़े जब दरपर से क्या होई टकराई तो दरपर से टकराई यह दरपर से टकरानी के पस्चात क्या हो जाएगी मुख्यच के समानतर हो जाएंगी यह क्या हो जाएंग आप ध्यान से समझेगा इसका सबसे पहला चीज क्या लिखेंगे पहला पॉइंट हमने क्या नियम लगाया है कि मुख्यच के समांतर प्रिकास क्रिणे जब दर पर से टकराई तो कहां से हो गई गई मुख्य ताकि अंदर से होकर जाने वाली प्रिकास क्रिणे उसी मार में वापस लवटाई हैं तो यह दोनों क्रिणे अनंत पे जाके जरूर मिलेंगी आगे बढ़ती चली जाएंगी पता नहीं कहां मिलेंगी तो सबसे पहला पॉइंट क्या लिखेंगे प्रत्विंब अब सुचो अगर यहीं पर मिल जाती यहीं पर तो भी प्रत्विंब इतना बड़ा बनता तो वस्तु इतने चोटा है न तो आगे पता नहीं कहां मिलेगा तो प्रत्विंब वस्तु से काफी बड़ा बनेगा वस्तु से काफी बड़ा काफी बड़ा बनेग छोटा नहीं काफी बड़ा बनेगा ठीक अगला पॉइंट अगला पॉइंट क्या नोट करेंगे जो यह प्रतिबीम्ब है आपका वो क्या होगा सबसे पहली बात तो कामन चीज वास्त्विक बनेगा क्या बनेगा वास्त्विक बनेगा और तीसरा पॉइंट क्या नोट करें अगला चीज किया बनेगा अरे पता नहीं तो पिछ तो ऑन्द्पर बनेगा तो इस प्रकार को स्टारपुएंट करना है कहा बनेगा अनत्पबनेगा कैसा बनेगा उल्टा बनेगा वास्तिक बनेगा बड़ा बनेगा चोटा तो गाइच आप इसका screenshot लीजिएगा ठीक screenshot लीजिए तो I hope वीडियो आपको पसंद जरूर आई होगी और वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत